Hello everyone, welcome to all of you, this is Anju Moria और आज के इस वीडियो में हम आपको सारे तरीके के जो immunoglobulines हैं या antibody हैं उनके functions और उनके concentration के basis पे किसका concentration सबसे कम होता है, किसका जादा होता है और किसका molecular weight सबसे कम होता है और किनका क्या-क्या role है इसके बारे में discussion करते हैं देखिए सबसे पहली चीज़ है कि जो immunoglobuline है ये glycoprotein होते हैं antibody के बारे में हम लोग जानते हैं जिसमें दो light chain और दो heavy chain होते हैं किसी वीडियो में हम इसका structure भी आप से share करेंगे आज हम आपको इसका function describe करने जा रहे हैं कि कितने तरीके के होते हैं तो हमें पता है कि immunoglobuline पांस तरीके का होता है Ig, G, IgA, IgM, IgE और Ig, D पांस तरीके के immunoglobuline के बारे में हम लात करेंगे देखिए सबसे ज़ादा IgG होता है और इसका function है इसका concentration maximum होता है इसका function can, मतलब secondary response में होता है secondary response क्या होता है जब आपको किसी को primary एक बार infection हो जाए तो उस वक्त जो body response करती है उस infection के against उसको primary response केते है लेकिन अगर वही same microorganism दूसरी बार हमारी body में encounter करता है या enter करता है तो उस वक्त जो है, उस वक्त क्या होता है कि जो हमारे body का response होता है उसको secondary response केते है secondary response में IgG का रोल है ये एक ऐसा antibody है जो placenta को cross करके fetus में जाता है तो एक तरीके से ये natural passive immunity प्रवाइट करता है इसका chronic response मतलब बहुत दिन से अगर कोई बिमारी है तो उसमें ये IgG fight करता है IgA की बात करें तो ये dimer होता है अभी हम बताएंगे इसका dimer कैसा है मतलब दो antibody इस तरीके से आपस में जुड़े होते है एक S chain के द्वारा secretary chain इसलिए इसको secretary antibody केते है ये हमारे body के secretions में जैसे saliva में और tears में colostrum में present होता है तो देखिए colostrum जो mother का initial milk होता है उसको colostrum केते है और colostrum में ये present होता है और इसमें J chain present होता है इसके बारे में बताएंगे IgM इसका maximum molecular weight होता है ये pentamer होता है pentamer का मतलब ये हुआ कि 5 antibody आपस में एक साथ ऐसे जुड़े होते हैं 5 antibody आपस में एक साथ ऐसे जुड़े होते हैं pentamer होता है करता है acute infection मतलब नया नया कोई आपके लो की जल्दी का कोई infection है वहाँ पे ठीक है IgE का concentration सबसे minimum होता है यह allergic reaction में role है hypersensitivity में role है इसलिए इसको reagenic antibody के नाम से भी जाना जाता है reagenic antibody ठीक है IgD monomer है इसका कोई function अभी still बहुत अच्छे से clear नहीं है तो यह पाचों को आपको जानना है बाकी देखना है कि देखिए यहाँ पे हमने एक IgG E और D यह सब monomer है monomer है मतलब एक antibody IgA जो है यह dimer है देखिए दो antibody एक साथ जोड़े हुए जबकि IgM है 10 एंड मतलब पाँच antibody एक साथ जोड़े हुए तो पाँच antibody एक दो तीन चार पाँच तो कुल मिला के इसको पेंटा मर करते हैं अब अगर इनसे पूचा जाता है कि concentration के basis पे किसका concentration के basis पे आपको याद रखना है concentration के basis पे तो गम दे से याद रख लेना गम दे से याद रखना मतलब IgG का concentration सबसे ज़ादा A फिर M फिर D और सबसे कम concentration ही तो यह concentration and half life के basis पे है half life किसकी सबसे ज़्यादा है G की, फिर A की, फिर M की, फिर D की, फिर E की concentration भी G का, फिर A का, फिर M का, फिर D का, फिर और molecular weight के basis पे molecular weight के basis पे अगर हम लोग देखें, तो my DG से याद रख लेना, my ठीक है, DG मतलब M, फिर A, फिर E D, फिर G, मतलब M और A क्योंकि M जो है, पेंटामर है, A डाइमर है, और ये तीनों monomer है monomer में भी amino acid के number के वज़े से इनका थोड़ा weight vary करता है, तो E D और molecular weight G का सबसे कम, G का concentration सबसे ज़्यादा और half life सबसे ज़्यादा और molecular weight सबसे कम होता है तो I hope कि आपको ये एक topic अच्छे से clear हो गया होगा कि कौन-कौन सा antibody function क्या है और किसका concentration ज़्यादा है, किसका molecule ज़्यादा है, ओके बाई-बाई सभी को all the best